नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी रेसिपी के बारे में बताएंगे जिसे आप एक बार अगर बनाएंगे तो बच्चे हर बार इसी को मांग कर खाएंगे। बनाना बिल्कुल आसान है और एकदम हलवाई जैसी ये मिठाई बनेगी। तो चलिए बनाते हैं आज की मिठाई। आज की मिठाई में दोस्तों हम बनाएंगे angoori rasmalai. angoori rasmalai बनाने के लिए दोस्तों आपको चाहिए होगा इस तरीके से आपने गैस पर पहले पैन रख देना है या कढ़ाई रख लें, उसमें थोड़ा सा आपने पानी डालना है और पानी को चारों तरफ इस तरह से फैला दें। अब इसमें डालेंगे हम दोस्तों दूध। दूध मैंने ये सारा जो लिया है वो डेढ़ लीटर है, लेकिन मैं पूरा डेढ़ लीटर नहीं डालूंगी, अभी मैं इसमें से आधा डालूंगी, यानी डेढ़ लीटर में से मैं आधा दूध यहाँ पर यूज करूंगी। आधा दूध मैं दूसरे तरीके से यूज करूंगी इसी में, इसी रेसिपी में। तो इस तरीके से मैंने ये दूध डाल दिया है और इसको उबाल आने देते हैं। इसमें दोस्तों अगर आपके पास मलाई वगैरह है वो भी ले सकते हैं। अब दोस्तों आपने क्या करना है, इसी दूध में से थोड़ा सा दूध निकाल लें आप एक कटोरी में इस तरीके से। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब अरारोट, या फिर आपके पास अगर कॉर्नफ्लावर है वो भी आप डाल सकते हैं। ये मैंने अरारोट लिया है, मैंने इस तरह से मिला दिया है। मिला देना है, कोई लम्स वगैरह नहीं रहना चाहिए। मिलाकर दोस्तों आपने ये वाला दूध इसी दूध में डाल लेना है, जैसे कि मैं डाल रही हूँ। इस तरीके से आपने ये दूध मिला लेना है और दूध को उबाल दे देते हैं। अब दोस्तों आपने इसमें डालना है चीनी। लगभग चार पाँच चम्मच आप चीनी डाल लें, आप अपने टेस्ट के अनुसार भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ लिए हैं चार से पाँच चम्मच चीनी। यदि आप मीठा ज्यादा खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर मीठा ज्यादा ले सकते हैं, और यदि आप इसे शुगर फ्री बनाना चाहते हैं तो शुगर फ्री बनाने के लिए मार्केट से शुगर फ्री पाउडर मिलता है, वो आप ले लीजिए, इसमें डाल लीजिए, लेकिन वो चीनी से थोड़ा सा ज्यादा डलेगा। और इसे उबाल दे देते हैं। अब दोस्तों आपने इसमें डालना है, ये है केसर वाला दूध। ये मैंने केसर एक घंटा पहले दूध में डालकर रख दिया था। गर्म दूध में इस तरीके से डालकर आपने आठ से दस धागे केसर के डालने हैं दूध में, गर्म दूध में, और इस तरह से ये पूरा कलर अपना छोड़ देगा दूध में। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने ये सारा दूध इसमें मिक्स कर लिया है दूध में। अब इसे उबाल देना है, इसे धीरे धीरे पकाना है। इसकी हमने रबड़ी सी तैयार करनी है। इसमें दोस्तों मैंने डाला है यहाँ पर आधा चम्मच इलायची पाउडर। आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लें। यदि आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है तो डाल लें, यदि नहीं है तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब दोस्तों मैंने लिया है यहाँ पर केसर का एसेंस, आप इस तरह से डाल सकते हैं, या फिर केवड़ा वाटर हो, रोज वाटर हो, वो आप डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने पाँच से छह बूंदे केसर के एसेंस की ली हैं, तो वो डाल लेते हैं इसमें और इसको उबाल देना है आपने, थोड़ी देर इसको पकाना है। 10-15 मिनट आपके लग जाएंगे इसको पकाने में। लो फ्लेम पर आप इसे पकाएं। अब इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा पिस्ता। इस तरीके से आप काट कर डाल सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल लीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये मैंने डाल लिया है थोड़ा सा। इसे मिक्स कर देते हैं और इसको पका देते हैं। लगभग 15 मिनट के बाद दोस्तों आप इस तरीके से देखेंगे कि ये गाढ़ी सी रबड़ी तैयार हो जाएगी। आप देख रहे हैं, ज़्यादा भी गाढ़ी आपने नहीं करनी है, क्योंकि जब आप इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे तो थोड़ी सी गाढ़ी ये तब भी होगी। आप अपने मन चाहे रूप में इसे रख सकते हैं। जैसे कि यदि आप थोड़ा सा पतला खाना पसंद करते हैं तो इसे इसी टाइम पे बंद कर दीजिए। यदि थोड़ा सा और गाढ़ा चाहते हैं तो थोड़ा सा और पका लीजिए, लेकिन जो हमारी रबड़ी है ये, ये थोड़ी सी पतली ही होनी चाहिए, नहीं तो जो हम रसगुल्ले बनाएंगे उनमें इसकी मिठास नहीं आएगी। तो इसलिए इसको पतला ही रखिए थोड़ा सा। तो ये मेरी बन गई है रबड़ी। इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं अलग। थोड़ी सी ठंडी होने के बाद आप इसे फ्रिज में रख दें ताकि ये और ज़्यादा ठंडी हो जाए। अब दोस्तों लेते हैं दूसरा पैन या कोई और कढ़ाई वगैरह ले लें और इसमें डाल लेते हैं अपना बचा हुआ दूध। यानी मेरा पूरा डेढ़ लीटर दूध था, उसमें से मैंने आधा दूध मैंने रबड़ी बनाने के लिए लिया है और आधा दूध मैं छेना बनाने के लिए लूंगी। तो मैंने ले लिया है दूध इस तरीके से और इसको उबाल दे देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये उबाल आ गया है मेरा दूध। अब इसे आपने गैस से उतार कर रखना है ठंडा होने के लिए। बीच बीच में आप चलाते रहें। और गैस पर हमने रखनी है एक कढ़ाई और मैंने एक कप यहाँ पर चीनी ली है, या आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर मीठे वाला पानी बनाएंगे। इसमें दोस्तों आपने पाँच कप, जो मैंने एक कप चीनी ली है, इसमें पाँच कप आपने पानी के डालने हैं। इस तरीके से मैंने डाल दिए हैं और इनको गर्म कर लेते हैं। चीनी को पूरा मेल्ट कर लेते हैं इसमें। ये दोस्तों मेल्ट हो चुकी है चीनी। अब इसे लो फ्लेम कर दे गैस की और इसे पकने देते हैं। तब तक हम दूसरा काम अपना कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मेरा दूध थोड़ा सा ठंडा होने लगा है। आपने इसको बीच बीच में चलाते रहना है ताकि इस पर मलाई वगैरह ना जमे। अब दोस्तों आपने इसका छेना बनाना है। छेना हम कैसे बना सकते हैं? तीन तरीके से हम छेना बना सकते हैं। एक इसमें या तो सिट्रिक एसिड जो कि टाटरी होती है वो डाल लें थोड़ी सी, लेकिन डालना मेरे हिसाब से है जैसे कि मैं आपको बताऊंगी। या फिर आप नींबू ले सकते हैं, एक नींबू ले लें, या फिर आप सिरका ले लें, सिरके से भी आप इसका छेना बना सकते हैं। लेकिन आपने लेना कैसे है, अब लेंगे आप दोस्तों, जैसे कटोरी में थोड़ा सा पानी लेना है आपने, तीन चम्मच मैंने पानी लिया है और दो चम्मच मेरे सिरके के जाएंगे इसमें कटोरी में। ऐसे ही आपने सिट्रिक एसिड यानी टाटरी डालनी है पानी में, और नींबू लेंगे तो नींबू डालना है इस तरीके से पानी में नींबू का रस डालना है और उससे हम दूध को फाड़ेंगे यानी इसका छेना सा बनाएंगे। ये देखिए दोस्तों, मैं सिरके का यूज कर रही हूँ, सफेद सिरका मैं ले रही हूँ। वैसे तो सिरका कोई भी हो ले सकते हैं, उससे आपका छेना बन जाएगा। लेकिन यदि जैसे सेब का सिरका हो अगर वो लेंगे तो इससे जो हमारा छेना बनेगा इसका कलर बिल्कुल चेंज आ जाएगा। तो इसलिए आप सफ़ेद सिरका हो उसे ही प्रेफर करें, नहीं तो आप टाटरी से भी इसे फाड़ सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने डालना कैसे है। यदि दोस्तों आप नींबू से फाड़ेंगे या फिर टाटरी से फाड़ेंगे दूध तो आपने यही तरीका अपनाना है जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ। आपने थोड़े से पानी में सिरका मिलाना है और थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध में डालते जाएं, एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है। दूध को थोड़ा थोड़ा करके फाड़ें, थोड़ा थोड़ा करके। देखिए दोस्तों, ये थोड़ा थोड़ा सा फटने लगा है। इस तरीके से आपने इसको हिलाते जाना है और एकदम से बिल्कुल भी नहीं डालना है सारा पानी इसमें, धीरे धीरे डालेंगे आप और थोड़ी देर में आपका ये छेना सा निकल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, मेरा छेना ये निकल चुका है, पानी अलग हो गया है, छेना अलग हो गया है। अब इसे क्या करेंगे, इसको अलग करते हैं। लिया है मैंने मलमल का कपड़ा एक और नीचे छलनी रख दी है, इसमें अपना छेना डाल लेते हैं। ये जो पानी बचा है दोस्तों, इसको आप वेस्ट मत करिए। या तो दोस्तों इससे आप आटा गूंद सकते हैं या फिर बाल धो सकते हैं या फिर दोस्तों आप पौधों में भी दे सकते हैं ये वाला पानी। अब दोस्तों ये बचा है मेरा छेना, इसे भी हम पानी से वॉश कर लेते हैं अच्छे से ताकि ठंडा हो जाए जल्दी से, इसमें जो भी खटास है वो निकल जाए। तो इस तरीके से पानी डालकर इसको अच्छे से निचोड़ लेना है, सारा पानी इसमें रिमूव कर लेना है इसमें से। अब दोस्तों मेरा पानी इसमें से रिमूव हो चुका है, ये देखिए पोटली से ये बन गई है। अब दोस्तों लेते हैं अपनी रबड़ी, ये मैंने रबड़ी ली है, इसको डाल लेते हैं एक अलग बर्तन में और इसे फ्रिज में रख दे ठंडा होने के लिए। जब तक हमारी अगली प्रोसेस होगी ये ठंडा हो चुका होगा, तो फ्रिज में आप इसे ठंडा होने के लिए रख दें। अब लेते हैं अपना छेना, इसको दोस्तों 15 मिनट के बाद आपने लेना है, यानी 15 मिनट इसको रेस्ट के लिए रख दें। उसके बाद आपने ये लेना है। मेरे ये 15 मिनट हो चुके हैं और लेते हैं छेना, इस तरह से प्लेट में डाल लें और इसे दोस्तों आपने गूंदना है। गूंदना कैसे है, इस डो को बिल्कुल मुलायम बनाना है। इसमें डाल लेते हैं एक चम्मच कॉर्नफ्लोर का, आप कॉर्नफ्लोर ले लें या फिर अरारोट का एक चम्मच ले लें। इसको हम बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं ताकि अच्छी सी बाइंडिंग रहे रसगुल्लों की। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसको मसलना है हथेली की सहायता से, जैसे कि मैं मसल रही हूँ, उंगलियों की सहायता से, उंगलियों में बीच में दबा के या फिर हथेली से इसको बिल्कुल मुलायम करना है। 10 मिनट आपके लग जाएंगे इसको मुलायम करते वक्त। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा ये डो मुलायम हो चुका है, ये देखिए। अब इसमें से लेते हैं थोड़ा सा पोर्शन, एक जरा सा पोर्शन लेना है, नींबू से भी आधा पोर्शन लेना है आपने और उसका आपने गोला बनाना है इस तरीके से। आप छोटे बना सकते हैं या फिर बड़े बना सकते हैं। दोस्तों जो रसगुल्ले होते हैं वो भी इसी तरीके से बनते हैं, बस इसका थोड़ा सा स्टेप अलग है जो हमने वो रबड़ी वाला किया था। तो इस तरीके से आपने सारे गोले बनाकर रेडी कर लेने हैं। ये देखिए दोस्तों, मेरे सारे गोले बन चुके हैं। आप अपने अनुसार इनका साइज कर लें, छोटा बड़ा जो भी। आप चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। दोस्तों, जो मैंने पानी रखा था चीनी में डालकर, वो मेरा गर्म हो चुका है अच्छे से। अब इसी गर्म हुए पानी में आपने डालने हैं ये गोले। आप एक एक करके डालें, एक साथ बिल्कुल भी ना डालें। और दोस्तों, आपने गैस को फुल रखना है, धीमी आंच बिल्कुल भी ना करें। इस तरीके से दोस्तों आपने गैस को पूरा हाई फ्लेम पर रखना है, इसे पकाते रहना है। पाँच मिनट आपने इसको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है और इसे ढककर आप पका लें पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद हम कढ़ाई को खोल के देखेंगे, उसके बाद हम इसको हिलाएंगे। और दोस्तों, यदि आपको ये पानी कम लगे, कम होता नजर आए, तो आपने एक बर्तन में पानी गर्म कर लेना है और उसे इसमें डालना है थोड़ा-थोड़ा करके। गैस की फ्लेम जो है बिल्कुल भी रुकनी नहीं चाहिए। इसे ढककर पका लेते हैं। पाँच मिनट तो आपने बिल्कुल भी इसको छेड़ना नहीं है। और पाँच मिनट के बाद दोस्तों आप कढ़ाई को खोलकर देख सकते हैं और इनको थोड़ा सा अल्ट पलट करके थोड़ी देर पकाना है। ये दोस्तों आपने बीस मिनट आपने ये प्रोसेस करनी है। बीस मिनट दोस्तों आपने इसको पकाना ही है। तो इस तरीके से दोस्तों मेरे ये पक चुके हैं, ये देखिए। अब इसमें से निकाल लेते हैं अपने गोले इस तरीके से। और दोस्तों आपने क्या करना है, पहले ही एक बाउल में इस तरीके से बर्फ डालकर रख लेनी है। आइस क्यूब डाल सकते हैं, ठंडा पानी हमें चाहिए बिल्कुल। और जब हमारे ये रसगुल्ले इस तरीके से बन जाएंगे ना, ये देखिए दोस्तों बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। और ये निकाल कर इनकी जो चाश वगैरह है वो साइड निकाल कर इसी कढ़ाई में बर्फ वाले पानी में डाल देते हैं इस तरीके से। दोस्तों इसकी यही पहचान है। देखिए नीचे चले गए हैं सारे रसगुल्ले, ये अच्छे से पक चुके हैं। मैं डाल रही हूँ, आप देख रहे हैं धीरे धीरे ये नीचे जा रहा है। बस इसकी यही पहचान है कि अच्छे से ये पक चुके हैं। दोस्तों चलिए सारे मैंने डाल लिए हैं इस तरीके से, आप देख रहे हैं बिल्कुल नीचे बैठ गए हैं सारे रसगुल्ले। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल स्पंजी सा बना है, सॉफ्ट बना है, ये देखिए। और अंदर से भी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, जाली पूरी बन गई है इसमें। तो ये मेरा रसगुल्ला पूरा पक चुका है अच्छे से। अब क्या करेंगे, अब इनको पानी से निकाल लेते हैं। बस दो मिनट रखना है आपने पानी में और पानी से इसको निकाल लेते हैं। अब दोस्तों इसको दूसरे बाउल में ट्रांसफर कर दे सारे गोलों को। और इसके ऊपर जो हमारी रबड़ी बनी थी वो भी ठंडी हो चुकी है और इसमें डाल लेते हैं। ये लीजिए दोस्तों मेरी angoori rasmalai बनकर तैयार है इस तरीके से। अब इसको गार्निश कर लेते हैं थोड़ा सा, थोड़े से मैं डाल रही हूँ इसमें पिस्ता, आप बादाम भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा डालूंगी मैं केसर इस तरीके से। बहुत ही सुंदर और खाने में लाजवाब। थोड़े और कप में भी इसको सर्व कर लेते हैं। ये डाल दिए मैंने, ऊपर से इसको गार्निश कर दिया है। और इसको या तो दोस्तों आप ठंडा होने के लिए और रख दें, आप पूरी रात के लिए इसको रख सकते हैं फ्रिज में, ताकि इसमें पूरा जो मीठा है इसमें रसगुल्लों में सारा चला जाए। या फिर इसको पाँच से सात घंटे के लिए तो जरूर रखना है, फ्रिज में आप रख सकते हैं, क्योंकि यदि आप इसको ठंडा ठंडा खाएंगे ना बहुत ही टेस्टी लगने वाली है आपको। तो ये लीजिए दोस्तों, पाँच से छः घंटे के बाद भी मैं आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल अच्छे से ये सेट हो चुकी है मेरी रसमलाई, angoori rasmalai. ये देखिए दोस्तों, सारा रस चला गया है। अगर आप इसको ओवरनाइट के लिए रख देते हैं तो ये बहुत ही अच्छी हो जाएगी, सारा कलर इनमें चला जाएगा और बहुत ही आपको टेस्टी लगने वाली है। जब भी कभी आपके घर मेहमान आए, इस तरीके से तैयारी करके पहले ही रख लें, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। दोबारा से आप कभी भी मार्केट से ये रसमलाई यानी angoori rasmalai आप बिल्कुल भी बाजार से नहीं लाओगे। तो दोस्तों, आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, हमसे बात करना चाहते हैं, तो हमें इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड पर फॉलो ज़रूर करें। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी ऐसी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।